भविष्य में एक बिना मानव अंतरिक्ष जाँच मंगल ग्रह से पृथ्वी की कक्षा में वापस आती है, जिसमें मार्स के ज़मीन के कुछ मिट्टी के नमूने होते हैं, उसमें संभावित रूप से एलियन वर्ल्ड के प्रूफ होते हैं। उस सैंपल और जाँच को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन द्वारा कलेक्ट किया जाता है। वहाँ एक्सोबायोलॉजिस्ट ह्यूग डेरी उस मिट्टी के सैंपल्स में मिले एक इनएक्टिव सेल को फिर से ज़िंदा करता है, जो बहुत तेज़ी से एक मल्टी सेल्यूलर एलियन में डेवलप हो जाता है। स्कूली बच्चों के एक ग्रुप ने धरती से कम्युनिकेशन के थ्रू उस एलियन का नाम कैल्विन रखने के लिए वोट किया। डर का डोज तो अब शुरू होने वाला है, जो आपको अंदर तक हिला देगा। कैल्विन के कंटेनर में एक एनवायरमेंटल चेंज के कारण यह हाइबरनेशन में चला जाता है। इसे जगाने के प्रयास में ह्यूग उसे एक बिजली का झटका देता है। कैल्विन अपने रंग दिखाना शुरू कर देता है। खुद को ह्यूग के हाथ के चारों ओर लपेटता है और उसे कुचल देता है। ह्यूग दर्द में बहुत तड़पता है, लेकिन कैल्विन उसे नहीं छोड़ता। जब फाइनली वह छोड़ता है तो ह्यूग के हाथ को देखकर सबकी रूह काँप जाती है। उसके हाथ की एक एक हड्डी बुरी तरह टूट चुकी रहती है। सोचो, वो एलियन कितना पावरफुल होगा। तभी कैल्विन अपने घेरे से भाग जाता है और एक प्रयोगशाला में मौजूद चूहे को अपनी खतरनाक पावर से निगल जाता है, जिसके बाद वो आकार में तेज़ी से बढ़ने लगता है। अब आप ही सोचिए, जो छोटे साइज़ में इतना खतरनाक था, वो अब इस बड़े साइज़ में वहाँ मौजूद साइंटिस्ट्स का क्या हाल करेगा। इंजीनियर रोरी एडम्स ह्यूग को बचाता है, लेकिन कैल्विन उसके पैर को पकड़ लेता है। कोस उसी समय डॉ। मिरांडा नॉर्थ को प्रयोगशाला को सील करने के लिए संदेश दिया जाता है। रोरी कैल्विन को आग से मारने में सफल न होने के बाद वो एलियन उसके गले में घुसकर उसके ऑर्गन्स को अंदर से डिस्ट्रॉय कर देता है, जिससे उसकी जान चली जाती है और फिर कैल्विन एक वेंट के थ्रू प्रयोगशाला से भाग जाता है। स्टेशन के क्रू मेंबर्स पृथ्वी पे मौजूद कंट्रोल स्टेशन को यह डेंजरस सिचुएशन इन्फॉर्म करने का प्रयास करते हैं, लेकिन पूरा मैसेज भेजे जाने से पहले ही स्टेशन का कम्युनिकेशन सिस्टम बंद हो जाता है। Station commander Kat communication system को खोजने और ठीक करने के लिए अंतरिक्ष में स्पेस वॉक करती है। कैल्विन कैट पर जोरदार हमला करता है और उसके स्पेस सूट को बुरी तरह से नुकसान पहुंचाता है। जैसे ही उसका सूट लिक्विड से भरता है, कैट एयरलॉक में वापस लौट आती है। डेविड जॉर्डन की इच्छा के अगेंस्ट कैट कैल्विन को स्टेशन से बाहर रखने के लिए खुद को कुर्बान कर देती है। हालाँकि उसकी कुर्बानी बर्बाद हो जाती है जब कैल्विन कैट के साथ अंतरिक्ष में जाने से ठीक पहले स्टेशन पर चढ़ जाता है। सोचो, वो एलियन पावरफुल के साथ साथ कितना इंटेलिजेंट है कैल्विन थ्रस्टर्स के थ्रू स्टेशन में फिर से एंट्री करने की कोशिश करता है। क्रू मेंबर्स इसे खत्म करने के लिए थ्रस्टर्स को फायर करते हैं, लेकिन फ्यूल की कमी के कारण स्टेशन एक डिकेइंग ऑन ऑर्बिट में एंट्री करने लगता है, जहां से यह पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में फिर से एंट्री करने पर जल जाएगा। सिस्टम टेक शो मुराकामी ने स्टेबल ऑन ऑर्बिट में वापस जाने के लिए रिमेनिंग फ्यूल को उपयोग करने का सुझाव दिया, भले ही यह कैल्विन को फिर से स्टेशन में एंट्री करने का मौका देगा। क्रू मेंबर्स सहमत है, क्योंकि ह्यूग का मानना है कि कैल्विन संभावित रूप से री एंट्री से बच सकता है। क्रू मेंबर्स ने खुद को स्टेशन के एक तरफ बंद कर लिया और कैल्विन को दूसरी तरफ फंसा के मारने के लिए वातावरण को बाहर निकालने की योजना बनाई। ह्यूग, जो एक पैराप्लेजिक है, को पता नहीं चलता। कैल्विन ह्यूग के पैर से चिपक जाता है और उसे वो उस लॉक्ड सेक्शन से बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल करता है। क्रू मेंबर्स को पता चलता है कि कैल्विन ह्यूग के गिरने के बाद उससे अपनी भूख शांत कर रहा है। जैसे ही ह्यूग खून की कमी से मर जाता है, शो तुरंत खुद को एक स्लीपिंग पॉड के अंदर बंद कर लेता है, जबकि कैल्विन अंदर घुसने की बहुत कोशिश करता है। डेविड और मिरांडा कैल्विन को ललचाने और उसे फंसाने के लिए ह्यूग की बॉडी का इस्तेमाल बेट के रूप में करते हैं। जैसे ही वे कैल्विन के एरिया से वातावरण को बाहर निकालना शुरू करते हैं, एक अंतरिक्ष यान अंतरिक्ष स्टेशन के पास आता है। मिरांडा डेविड को इन्फॉर्म करती है कि मल्टीपल डिस्ट्रेस कॉल्स के कारण प्रोटोकॉल पृथ्वी के लिए एक सोयुज अंतरिक्ष यान भेजने के लिए होगा, ताकि कैल्विन को पृथ्वी तक पहुंचने से रोका जा सके। इस बात से अनजान कि नया यान रेस्क्यू के लिए नहीं है, शो नए यान के लिए हैच खोलता है। उसके पीछे कैल्विन आता है, जिसका रिजल्ट भयानक होता है। सोयुज के क्रू मेंबर्स मारे जाते हैं और सोयुज और अंतरिक्ष स्टेशन के बीच एयरलॉक टूट जाता है। कैल्विन को अंतरिक्ष में भेजने के दूसरे प्रयास में खुद को सैक्रिफाइस करने का ऑप्शन चुनता है। एयरलॉक टूटने के कारण सोयुज का कनेक्शन टूट जाता है और वह अंतरिक्ष स्टेशन से टकरा जाता है, जिससे वह फिर से डिकेइंग ऑर्बिट में चला जाता है। डेविड और मिरांडा कैल्विन को एस्केप पॉड में फंसाने का निर्णय लेते हैं। अंदर जाने के बाद डेविड कैल्विन वाले पॉड को गहरे अंतरिक्ष में ले जाएगा, जिससे मिरांडा दूसरे पॉड की मदद से पृथ्वी पर वापस आ सकेगी। डेविड ऑक्सीजन स्टिक से ललचा के कैल्विन को अपने पॉड में ले जाता है और अंतरिक्ष में तुरंत लॉन्च करता है। जैसे ही मिरांडा अपना पॉड लॉन्च करती है, वह पृथ्वी को वार्निंग देने के लिए एक ब्लैक बॉक्स मैसेज रिकॉर्ड करती है कि कैल्विन कितना बुद्धिमान और डेंजरस है। दोनों पॉड डैमेज्ड सोयुज के मलबे से टकराते हैं। एक पॉड साउथ पैसिफिक ओशन में उतरता है और कुछ वियतनामी मछुआरों को मिल जाता है, जबकि दूसरा पॉड पृथ्वी से दूर गहरे अंतरिक्ष में उड़ जाता है। आपको लगेगा फाइनली वो एलियन मारा गया और धरती बच गई, पर आप गलत हैं।
मछुआरे पॉड की खिड़की से अंदर देखते हैं तो उसमें डेविड को ज़िंदा देखते हैं, जबकि कैल्विन पॉड के पूरे अंदर के हिस्से को घेरे हुए है। मिरांडा डर के मारे चीखने लगती है, क्योंकि उसका बेकाबू पॉड धरती से दूर चला जाता है। हाँ, आप सही समझे, कैल्विन धरती पर आ चुका है। डेविड के मना करने के बावजूद बेखबर मछुआरे पॉड का दरवाज़ा खोल देते हैं। इसी खतरनाक सीन के साथ मूवी हमें कई सवालों के साथ छोड़ जाती। आपको क्या लगता है, आगे क्या होगा? कमेंट्स में बताइए। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.